डियर स्टूडेंट्स, आज हम transpiration के बारे में, टाइप्स ऑफ transpiration के बारे में पढ़ेंगे। Transpiration की डेफिनेशन के बारे में बात करें सर्वप्रथम तो जो प्लांट्स के जो वायवीय भाग है से जल का वाष्प के रूप में ह्रास या उत्सर्जन करना वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। अर्थात पौधे के जो जीवित वायवीय भाग है उससे वाष्प के रूप में उत्सर्जन करना पानी का या जल की जो हानि है वो वाष्प के रूप में करता है तो उसे वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। वाष्प प्लस उत्सर्जन यानी पौधों के जो जीवित भाग है उससे पानी का वाष्प के रूप में उत्सर्जन वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। एक शब्द और भी आता है जिसे वाष्पीकरण कहते हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि जब बारिश से पानी आता है तो किसी सतह पर पानी गिरने के बाद में कुछ समय बाद में वहाँ से पानी ड्राई हो जाता है, सूख जाता है। वह भी एक फिजिकल प्रोसेस है जिसे हम वाष्पीकरण कहते हैं। इसी प्रकार से जो transpiration है वो भी वाष्प के रूप में है, लेकिन ये फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है जो कि पादप के जीवित भागों से होता है। इसके टाइप्स के बारे में बात करें वाष्पोत्सर्जन के, तो इसमें सामान्यतः तीन प्रकार के होते हैं: उपचर्मी वाष्पोत्सर्जन, वातरंध्री और रंध्री वाष्पोत्सर्जन। पादप के अंदर जो वाष्पोत्सर्जन है वो वायवीय भाग सामान्यतः जैसे लीफ, इसके अलावा जो सॉफ्ट प्लांट्स होते हैं उनके स्टेम से भी और उनके फ्लावर है पुष्पीय भाग से भी वाष्पोत्सर्जन हमें देखने को मिलता है। सामान्यतः तीन प्रकार के वाष्पोत्सर्जन होते हैं, जिसमें पहले उपचर्मी वाष्पोत्सर्जन के बारे में डिस्कस करेंगे। उपचर्मी यानी क्यूटिकुलर transpiration, जैसे कि नाम से ही विदित है कि जो एपिडर्मिस होती है, एपिडर्मिस के जस्ट ऊपर वैक्स जैसा जो आवरण होता है, जो कि क्यूटिन से बना होता है, इसे हम क्यूटिकल कहते हैं, उपचर्म कहते हैं। ये जो उपचर्म होती है वो जल के प्रति अपारगम्य होती है, जल के प्रति अपारगम्य होती है। लेकिन भिन्न भिन्न पादपों में इस क्यूटिकल की जो मोटाई है वह अलग अलग होती है, अर्थात कुछ पार्ट पर थिक होती है, कुछ पार्ट पर थिन होती है, अथवा स्थान स्थान पर इसमें स्लिट भी पाई जाती हैं, दरार भी पाई जाती हैं, या सीधे से कहें तो क्यूटिकल एब्सेंट भी होती हैं। तो इस प्रकार से जहाँ पतली क्यूटिकल है अथवा क्यूटिकल एब्सेंट है, उस भाग से जो पानी है उसका वाष्प के रूप में यहाँ से उत्सर्जन होता है। क्योंकि ये क्यूटिकल से होता है, इस कारण से इसे क्यूटिकुलर वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। ये टोटल जो वाष्पोत्सर्जन होता है उसका लगभग तीन से टेन परसेंट माना जाता है कि इतने परसेंट इसमें वाष्पोत्सर्जन होता है। क्योंकि एपिडर्मिस से होता है, इस कारण से इसे हम एपिडर्मल transpiration भी कहते हैं, क्यूटिकुलर कहते हैं या इसको एपिडर्मल transpiration भी कहते हैं। सेकंड है वातरंध्री वाष्पोत्सर्जन, लेंटिकुलर transpiration. लेंटिकुलर transpiration जो वुडी प्लांट्स होते हैं, काष्ठीय प्लांट्स होते हैं, उन काष्ठीय प्लांट्स के अंदर जो छाल है, जो बार्क है, उस बार्क में दरार पाई जाती हैं। वो दरार का जो भाग है, उस दरार के जो पार्ट के अंदर जो सेल्स होती हैं, जो लिविंग सेल्स होती हैं, उनको हम कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स कहते हैं या संपूरक कोशिकाएँ कहती हैं। ये जो सेल्स होती हैं, इन सेल के बीच में इंटरसेलुलर स्पेस होते हैं, जो कि पीछे कॉर्टिकल जो कोशिकाएँ होती हैं, जो पानी से सेचुरेटेड होती हैं, के कांटेक्ट में रहती हैं। जैसे जैसे इन कॉम्प्लीमेंट्री सेल है, ये यहाँ से जो इन्वायरमेंट है, इस इन्वायरमेंट के टच में रहती है कॉम्प्लीमेंट्री सेल। यहाँ से पानी है वह वाष्प के रूप में उत्सर्जन करती हैं कॉम्प्लीमेंट्री सेल। इस प्रकार से ये पीछे जो क्यूटिकुलर सेल्स हैं उससे ये पानी लेती हैं और बाहर उत्सर्जन का कार्य करती हैं या वाष्प के रूप में धीरे धीरे वायुमंडल में ये विसरित करती रहती हैं। तो इस प्रकार से ये जो क्यूटिकुलर जो transpiration है वो भी निरंतर दिन और रात निरंतर कंटिन्यू बना रहता है। इसी प्रकार से ये जो क्यूटिकुलर है वह भी कंटिन्यू में रहता है। सामान्यतः इनकी संख्या ज़्यादा नहीं होती क्यूटिकुलर की। और हम पहले इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं कि जो स्टेम है उनके अंदर जो बार्क होती है उनकी स्लिट में होता है, उनकी दरार में होता है। तो चूँकि बार्क वहाँ नहीं होती या एब्सेंट होती हैं तो इसे हम क्यूटिकुलर transpiration या बार्क transpiration भी हम इसे कहते हैं। थर्ड आता है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट transpiration है, जो कि 80 से 90 परसेंट पानी का लॉस, वाटर का जो लॉस है वो इसी के माध्यम से होता है, जिसे हम कहते हैं स्टोमेटल transpiration या रंध्री वाष्पोत्सर्जन। चूँकि स्टोमेटल जो transpiration है एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर के द्वारा होता है जिसे स्टोमेटा कहते हैं। इन स्टोमेटा के द्वारा पानी है वह वाष्प के रूप में उत्सर्जन होता है। जब स्टोमेटा ओपन होते हैं तो पानी वाष्प के रूप में उत्सर्जन होता है और स्टोमेटा क्लोज होने के बाद में इसमें पानी का जो ह्रास है या पानी की जो हानि है वह नहीं हो पाती। कुछ प्लांट्स के अंदर सामान्यतः नॉर्मली जो स्टोमेटा हैं वो डे टाइम ओपन होते हैं, रात को बंद होते हैं। कुछ प्लांट्स ऐसे भी हैं जिनके अंदर जो स्टोमेटा हैं वो रात को ओपन होते हैं। इनके अंदर जो स्टोमेटा के जो टाइप्स शेप हैं, अधिकांश प्लांट्स के अंदर जो स्टोमेटा हैं वो किडनी शेप्ड होते हैं, वर्गाकार होते हैं। लेकिन कुछ ग्रासेज हैं जो जैसे पोइसी जो फैमिली है उसके जो स्टोमेटा होते हैं वो डम्बल शेप्ड होते हैं, डम्बल की जो आकृति होती है उसकी अनुसार होते हैं। स्टोमेटा की सेल्स के बारे में बात करें तो ये एक प्रकार की एपिडर्मल सेल्स हैं, जो कि स्पेसिफिक सेल्स होती हैं, स्पेशलाइज्ड एपिडर्मल सेल हैं। स्टोमेटा के अंदर दो प्रकार की कोशिकाएँ होती हैं। दो कोशिकाएँ जो बीच में हैं वह गार्ड सेल कहलाती हैं, द्वार कोशिकाएँ कहते हैं। द्वार कोशिकाएँ अन्य कोशिकाओं से भिन्न होती हैं, इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट भी प्राय पाया जाता है। सामान्यतः एपिडर्मल सेल्स के अंदर क्लोरोप्लास्ट एब्सेंट होता है, बट जो द्वार कोशिकाएँ होती हैं उनके अंदर प्राय क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं। इनके चारों ओर जो कोशिकाएँ होती हैं उनको सहायक कोशिकाएँ अथवा सब्सिडरी सेल्स को कहते हैं। तो इस प्रकार के दो प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर ये स्टोमेटा का निर्माण होता है। कुछ जो जीरोफाइट्स प्लांट्स होते हैं उनके अंदर जो स्टोमेटा होता है वो पर्टिकुलर केविटी में होता है, स्टोमेटल केविटी के अंदर होता है, जिसे संकन स्टोमेटा भी कहते हैं, जिससे पानी का जो उत्सर्जन है वह कम होता है। ये स्टोमेटा सामान्यतः लीव्स पे प्रेजेंट होते हैं। कुछ जो सॉफ्ट प्लांट होते हैं या शाकीय प्लांट्स होते हैं उनके स्टेम पर भी पाए जाते हैं। रूट पर स्टोमेटा एब्सेंट होते हैं, ग्राउंड में रूट प्रेजेंट होती है, इस प्रकार से रूट में स्टोमेटा नहीं पाए जाते या वाष्पोत्सर्जन प्रोसेस भी रूट में नहीं होता। तो इस प्रकार से हमने तीन प्रकार के जो transpiration है वह पढ़े। क्यूटिकुलर है, जो क्यूटिनीय भाग से या एपिडर्मल transpiration भी कहते हैं उसे। एक लेंटिकुलर है, जिसे वातरंध्रीय अथवा जो बार्क से भी होता है, इस बार्क से भी होता है, इसका से बार्क transpiration भी कहते हैं। थर्ड है स्टोमेटल transpiration, रंध्र के द्वारा पर्टिकुलर स्ट्रक्चर होती है डेवलप, उससे transpiration होना, उसे हम रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। तो इस प्रकार से मुख्यतः ये तीन प्रकार के transpiration प्लांट्स में देखने को मिलते हैं।